इस वीडियो में हम इनस एमफल जो एक विशागा पत्नम क्लास की स्टिल्थ गाइड़ मिसाल डेस्ट्रॉयर है और प्रोजेक्ट 15-B के बारे में जानेंगे इनस एमफल विशागा पत्नम क्लास की तीसरी स्टिल्थ गाइड़ मिसाल डेस्ट्रॉयर है जो 2023 में भारतिय नौसे ना में शामिल होगी इनस एमफल को मुंबई की मेजेकाउन डॉक लिमिटेड द्वारा प्रोजेक्ट 15-B के अंडर बनाया गया है आएनस एमफल ये पहली इन्यन नेवी की शिप है जिसका नाम नौर्थ इस्ट के एक सिटी पे रखा गया है एमफल भारत के नौर्थ इस्ट स्टेट मनिपूर की राजधानी है और वर्ड वार टू में बिटिश तामराज्य और जापानी सिना के बीच हुए युद के की याद में इसका नाम आएनस इमफल रखा गया है यह युद चार अप्रेल से 22 जून 1944 में लड़ा गया था 2011 में प्रोजेक्ट 15B के अंडर चार विशाकापट्नम क्लास के स्टील्थ गाइड़न मिसाल डेस्ट्रोयर के कंस्ट्रक्शन का कॉंट्रेक्ट साइन किया गया था प्रोजेक्ट 15B के अंडर भारतिय नौ सेना में चार विशाकापट्नम क्लास की स्टील्थ गाइड़न मिसाल डेस्ट्रोयर्स शामिल होंगी जिन में से तीन आएनस विशाकापट्नम, आएनस मौड मुगाव, आएनस इमफल को लांच कर दिया गया है आएनस पोर बंदर अभी एडवांस स्टेज़स में है कंस्ट्रक्शन के और जल्द ही उसे भी लांच किया जाएगा विशाकापट्नम क्लास की डेस्ट्रोयर्स की रेंज है 7300 किलोमेटर्स जो की 4600 नौटिकल माइल्स है इसकी टॉप स्पीड होगी 56 किलोमेटर्स पर आवर और डिस्पेस्मेंट है 7400 टन्स विशाकापट्नम क्लास की स्टेल्स गाइड़, मिसाल देस्ट्रोयर्स, अंटी सब्मरीन वार्फेर, लैंट अटैक, अंटी शिप, अंटी एयर जैसे वेरियस आपरेशन्स को परफॉर्म कर सकती है और इन्हें state-of-the-art technology से बनाया जा रहा है जिसमें बहुत ज़्यादा advanced technology, armaments, electronic warfare, sensors, decoy systems से इसे एक्विप पिया जाएगा पहले विशाकपट्टम क्लास की Steel Carrier Destroyers को launch किया गया था 20 April 2015 को और ये भारती नौ सेना में 2021 तक commission हो जाएगी दूसरी शिप आयनेस मौल बुगाव को launch किया गया था 17 September 2016 को और ये भारती नौ सेना में 2022 तक commission हो जाएगी आयनेस इमफाल इसे launch किया गया था 20 April 2019 को और ये भारती नौ सेना में 2023 तक commission हो जाएगी जानते हैं Project 15 B के बारे में Project 15 B के अंडर भारती नौ सेना के लिए 4 विशाकपट्टम क्लास के Steel Guided Missile Destroyers को बनाया जाएगा जिसमें आयनेस विशाकपट्टम, आयनेस मौमुगाव, आयनेस इमफाल और आयनेस पोरबंदर होंगे विशाकपट्टम क्लास के Steel Guided Missile Destroyer का डिजाइन भारती नौ सेना के Directorate of Naval Design के द्वारा बनाया गया है और Project 15B Follow-On Project है 15A का जो Kolkata क्लास के Steel Guided Missile Destroyers के लिए था Project 15B के अंडर बनाया गये विशाकपट्टम क्लास के Steel Guided Missile Destroyers वर्ल्ड के टॉप Destroyers में से एक है और विशाकपट्टम क्लास के Destroyers भारती नौ सेना द्वारा ओपरेट किये गये सबसे बड़े Destroyers होंगे सभी शिप आयनस विशाकपट्टम, मौमुगाव, इमफाल और पोर बंदर दो मल्टी रोल हेलिकॉप्टर को अपरेट करने के लिए एक्विप किये जाएंगे और पहली शिप 2021 में भारती नौ सेना में शामिल होगी वर्ल्ड की नेवी सको कंपेर किया जाएं तो सबसे ज़्यादा Destroyers यूएस नेवी के पास है यूएस नेवी 68 Destroyers यूज करती है उसके बाद जापान जिसके पास 37 Destroyers है उसके बाद चाइना जिसके पास 33 Destroyers है जानते हैं Project 15A के बारे में Project 15A में भारती नौ सेना के लिए 3 कौकता क्लास के स्टील्ट गाइड़न मिसाल डेस्ट्रोयर्स को बनाने का कॉंट्रेक्ट दिया गया था ये एक फॉलोवर्ड प्रजेट था डेली क्लास के डेस्ट्रोयर्स का डेली क्लास डेस्ट्रोयर्स में आइनेस दिल्ली, आइनेस मैसूर, आइनेस मुंबई जैसी डेस्ट्रोयर्स शिप है Project 15A के अंडर बनने वाली 3 शिप थी जिनका नाम है आइनेस कौकता, आइनेस कोची, आइनेस चेन्नाई Project 15A के अंडर बनने वाली कॉलकता क्लास की स्ट्रील्थ गाइड़्स मिसाइल डेस्ट्रोयर्स पहली स्ट्रील्थ डेस्ट्रोयर्स थी जो भारतिय नौसिनकले बनाई गई थी मैसर गाउंप डॉक लिमिटेड द्वारा Project 15A के अंडर बनाई गए तीन शिप हैं आइनस कौकता जो भारतिय नौसिना में 30 मार्श 2006 को लॉंच किया गया था और उसे कमिशन किया गया था 16 अगस्ट 2014 को आइनस कोची जिसे लॉंच किया गया था 18 सेप्टेमबर 2009 और इसे कमिशन किया गया था 30 सेप्टेमबर 2015 को इसे लॉंच किया गया था 1 अप्रेल 2010 को और इसे कमिशन किया गया था 21 नौवंबर 2016 को बनाई गई विशाकाप्टन ग्लास की स्टील गाइड मिसाल दैस्ट्रोयर और प्रोजेट 15 ए के अंडल बनाई गई ओकता क्लास की स्टील गाइड मिसाल दैस्ट्रोयर भारत के में किन इंदिया को बहुत जाना बूस्ट देती हैं With this, I would like to end this video. I hope you like this video. Share this video with your friends and do subscribe to my YouTube channel. Thank you.